आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो गाइस, हम इस क्वेश्चन में दे रखा है कि ए बी सी हमारे vertices हैं triangle A B C के, ठीक है, जिनका position vector हमारा small A small B small C vector किसके रिस्पेक्ट में, origin के रिस्पेक्ट में, ठीक है। अब क्या बोला है, जो एंगल ए का जो बाइसेक्टर होगा वो बी सी साइड को point D पे मीट कर रहा है, ठीक है। सच दैट हमें प्रूफ करना है, सो हम शो that करना है, यानी कि प्रूफ करना है कि जो position vector D का होगा वो ये होगा। ये हमें फर्स्ट में प्रूफ करना है, ठीक है। तो देखो ए बी सी हमारा ट्राइंगल है, ओके, उसकी position vector small A small B small B vector है, ठीक है, origin के रिस्पेक्ट में। और एंगल ए से जो बाइसेक्टर हमने खींचा, यानी कि ये एंगल थीटा और ये एंगल भी थीटा, क्योंकि एंगल बाइसेक्टर है, ठीक है, ए डी हमारा एंगल बाइसेक्टर है एंगल ए का, ठीक है। और वो जो हमारा एंगल बाइसेक्टर हमने खींचा, point D हमारा बी सी पे लाई कर रहा है, यानी बी सी को कट करेगा कहाँ पे, डी पे, ठीक है। तो क्या बोला है कि point D का जो position vector होगा वो ये होगा, प्रूफ करना है फर्स्ट पोर्शन में इस क्वेश्चन के। सेकंड क्या है हमारा, देखो सेकंड बोल रहा है जो बीटा है हमारा ये इसके इक्वल है और गामा हमारे इसके इक्वल है, ठीक है। तो सेकंड हमें पूछ, पूछ रहा है deduce करो, मतलब शो करो कि incentre I जो होगा, ठीक है, उसका position vector ये होगा, जहाँ पे अल्फा हमारा इसके इक्वल है, ठीक है। तो हमें incentre का जो position vector है वो ये लाना है, ठीक है। तो देखो अब क्या करते हैं यहाँ पे अपन, यहाँ पे जो एसी है, ठीक है, तो एसी का जो अगर मैं मॉडुलस निकाल लूँ, एसी वेक्टर का मॉडुलस वो लेंथ ऑफ साइड एसी हो जाएगा, ठीक है। इसको मान लो तुम बीटा के इक्वल, ठीक है, तो इसकी जो लेंथ है एसी की वो बीटा मैंने मान लिया, ठीक है, और जो ए बी वेक्टर है उसका लेंथ मान लो गामा के इक्वल, ओके, इसको मैंने इसके लेंथ को गामा मान लिया। तो अपन एक प्रॉपर्टी से जानते हैं कि अगर ये मेरा एंगल बाइसेक्टर बीसी को डी पॉइंट पे मीट कर रहा है तो इसको बी, बीसी को किस रेशियो में डिवाइड करेगा इंटरनली, तो वो करेगा, ठीक है, बीटा, ठीक है, किसके रेशियो में divide, gamma is to beta ratio में, ठीक है, तो ये गामा और ये बीटा रेशियो में डिवाइड करेगा बीसी को point D, ठीक है, क्योंकि ये मेरा क्या था, ये मेरा ए बी जो था हमारा गामा था, यानी इसकी लेंथ गामा थी और इसकी लेंथ बीटा थी, तो इसी रेशियो में ये हमारा एंगल बाइसेक्टर बीसी को डिवाइड करेगा, ये अपन प्रॉपर्टी से जानते हैं, ठीक है। तो चलो अब डी का अगर मैं कोऑर्डिनेट लिखना चाहूँ तो वो क्या हो जाएगा, देखो हमें point B का position vector मालूम है, पॉइंट सी का position vector मालूम है, और point D हमारा internally gamma is to beta ratio में बीसी को डिवाइड कर रहा है, ठीक है। तो अगर अपन यहाँ पे सेक्शन फार्मूला लगाएं तो point D का कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, गामा इंटू सी, यही होगा, gamma into C vector plus beta into B vector, ठीक है, अपॉन गामा प्लस बीटा, ये अपन सेक्शन फार्मूला से लिख पाएँगे, ठीक है। हमें देखो फ़र्स्ट पार्ट में यही प्रूफ करना था कि पोजीशन वेक्टर ऑफ़ डी जो होगा वो इसके इक्वल होगा। देखो क्वेश्चन में हमें ये प्रूफ करना था कि beta B vector plus gamma C vector upon beta plus gamma, वही हमने प्रूफ किया, ठीक है। अब सेकेंड पार्ट देखो, सेकेंड पार्ट हमें इन सेंटर के बारे में बोला। तो सबसे पहले देखो यहाँ पे बीटा और गामा निकाल लेते हैं। तो बीटा हमारा क्या था, ए सी वेक्टर का लेंथ, ठीक है, मॉडुलस। तो वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा modulus of C vector minus A vector, ठीक है। और गामा हमारा क्या हो जाएगा ये, यानी कि B vector minus A vector का मॉडुलस हो जाएगा, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन में देखो हमें एक चीज और दे रखा है कि अल्फा जो है बी माइनस सी के इक्वल है, मतलब alpha modulus of B vector minus C vector के इक्वल है। मतलब ये B vector minus C vector का मॉडुलस कहने का मतलब क्या हो गया, वेक्टर सी बी हो गया, ठीक है, वेक्टर सी बी का मॉडुलस यानी इसकी लेंथ, इस वाली साइड की लेंथ, ठीक है। अब देखो इन सेंटर कहीं यहाँ पे होने वाला है मान लो, ठीक है, तो इन सेंटर ये है हमारा इस ट्रायंगल का, ओके। ये यहीं पे क्यों होगा, इसी लाइन में क्यों होगा, तो देखो अपन एक प्रॉपर्टी जानते हैं, ठीक है। वो प्रॉपर्टी क्या होती है कि इन सेंटर जो होता है, in centre is the concurrent point of angle bisector, ठीक है। ये अपन जानते हैं कि कंकरेंट होता है किससे, एंगल बाइसेक्टर के कंकरेंट होता है हमारा इन सेंटर, ठीक है। और इन सेंटर जो है वो डिवाइड करता है, मान लो अगर ये एडी लाइन है हमारा एंगल बाइसेक्टर वाला, तो इन सेंटर इसको किस रेशियो में डिवाइड करेगा, वो रेशियो हमारा देखो ये होगा, ये alpha is to alpha sorry beta plus, यहाँ पे अल्फा नहीं होगा, अल्फा इज टू, ठीक है, alpha is to beta plus gamma ratio में एडी को डिवाइड करेगा हमारा इन सेंटर, ठीक है। ये हमारी प्रॉपर्टी होती है कि अगर हमारा एंगल बाइसेक्टर जो है, एंगल बाइसेक्टर कंकरेंट होता है इन सेंटर के, ठीक है, ये हमारी प्रॉपर्टी होती है। और दूसरी प्रॉपर्टी होती है कि इन सेंटर जो है वो एंगल बाइसेक्टर वाली लाइन को alpha is to beta plus gamma ratio में डिवाइड करेगा, ठीक है। जहाँ पे अल्फा बीटा गामा क्या है यहाँ पे हमने देख रखा है, ठीक है। अब देखो यहाँ से अगर मैं इन सेंटर का कोऑर्डिनेट निकाल लूँ तो वो क्या हो जाएगा, ठीक है, वो ये होगा। अगर मैं इन सेंटर का कोऑर्डिनेट निकालूं तो बाइसेक्शन फार्मूला फिर मैं क्या लिखूँगा, अल्फा इंटू ए वेक्टर, ठीक है, ये हो जाएगा alpha into A vector plus, क्योंकि इंटरनली डिवाइड कर रहा है तो beta plus gamma into position vector of D, ठीक है, क्या हो जाएगा beta plus gamma into position vector of D, ठीक है, ये पोजीशन वेक्टर ऑफ डी है, ठीक है, अपॉन क्या हो जाएगा alpha plus beta plus gamma, यही होगा, ठीक है। अब देखो इसको सॉल्व कर दो तो हमें पोजीशन वेक्टर ऑफ डी ये मालूम है, तो पोजीशन वेक्टर ऑफ डी के जगह पे ये पुट कर दो, ठीक है, तो क्या हो जाएगा ये, ये हो जाएगा alpha into A vector plus beta plus gamma, और डी वेक्टर का पोजीशन वेक्टर हमें मालूम है गामा सी वेक्टर, ठीक है, क्या है वो gamma C vector plus beta B vector upon beta plus gamma, यही है, अपॉन देखो नीचे हमारा टोटल क्या था, alpha plus beta plus gamma. तो यहाँ से कैंसिल क्या क्या हो गया, देखो बीटा प्लस गामा से बीटा प्लस गामा कैंसिल, ठीक है। तो ऊपर में क्या बच गया, alpha A vector plus beta B vector plus gamma C vector upon alpha plus beta plus gamma. ये हमारा क्या आ गया, इन सेंटर का position vector, और हमें यही प्रूफ करना था। देखो इन सेंटर का position vector ये प्रूफ करना था, हमने ये देखो ये प्रूफ कर दिया, ठीक है। तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। Okay, thanks.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।